देश वासियों पर पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमत का बोच कम करने के लिए केंद्र सरकार ने एक्साइज जूटी में कमी की थी, पिछले नमेंबर मेने में कम की थी। केंद्र सरकार ने राज्यों से भी आगर किया था कि वो अपने यहां टैक्स कम करे और यह बेनिफिट नागरीकों को ट्रांसपर करे इसके बाद कुछ राज्यों ने तो बारत सरकार की इस भावना के अनुरूप यहां टैक्स कम कर दिया लेकिन कुछ राज्यों द्वारा अ इस वज़े से पेट्रोल डीजल की कीमते इन राज्यों में अब भी दूसरों के मुकामले कहीं ज्यादा है। टैक्स में कटोटी करते हैं, उन्हें राजस्व की हानी होती है। जैसे अगर करनाटका ने टैक्स में कटोटी नहीं की होती, तो उसे इन छे महिनों में पांच हजार करोड रुपिय से ज्यादा का राजस्व मिलता। गुजरात ने भी टैक्स कम नहीं किया होता तो उसोई भी साड़े तीन चार हजार करोड रुपिय से ज्यादा का राजय स्वे और मिलता लेकिन ऐसे कुछ राज्यों ने अपने नागरीकों की भलाई के लिए अपने नागरीकों को तक्लिव नहीं इसलिए अपने वेट में टैक्स में कमी की पॉजिटिव कदम उठाए वही गुजरात और करणाटा के पडोसी राज्यों ने टैक्स में कमी न करके इन शे महिनों में साड़े तीन हजार करोड रुपिय से लेकर के पांच साड़े पांच हजार करोड रुपिय तक अतिरिक्त राज्यस्व कमा लिया जैसा हम जानते हैं कि पिछले साल नवेंबर मेहने में वैट कम करने की बात की थी सबको मैंने प्रार्थना की थी लेकिन कई राज्यों मैं यहां किसी के आलोचना नहीं कर रहा हूं मैं सिर्फ आपसे प्रार्थना कर रहा हूं आपके राज्य के नागरिकों की बलाई के ल उन्होंने नहीं माना, अब कई राज्य जैसे महराष्ट्र, पस्चिम मंगाल, तेलंगना, आंधर पदेश, तमिलनाडू, केरला, जार्खन, किसे ने किसी कारण से उन्होंने इस बात को नहीं माना और उनके राज्य को नागरीकों को बोच कंटीरू रहा। मैं इस बात में नहीं जाऊंगा कि इस दोरान इन राज्यों ने कितना रेवन्यू कमाया, लेकिन अब आप से मेरी प्रार्थना है, कि देश हित में आप पिछले नमंबर में जो करना था, छे महने डीले हो चुका है, अब भी आप अपने राज्य के नागरीकों को वैट कम कर के इसका benefit पहुंचाईए, आप सब जानते हैं कि बारत सरकार के पास जो revenue आता है, उसका 42% तो राज्यों के ही पास चला जाता है, मेरा सभी राज्यों से आग रहे हैं कि वैश्वीक संकट के इस समय में, कोपरेटिव फेडरलिजम की भावना पर चलते हुए, एक टीम के र हमें कई वीशे हैं बारी की में नहीं जा रहा हूं, जैसे फर्टिलाइजर, आज हम तो फर्टिलाइजर पर दुनिया की देशों पर डिपर्नेंट है